इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तरफ। ठीक, इंपॉर्टेंट। अब यहाँ से देखिए आप कुछ important points related to daily load curve. भाई कर्व आपने समझ लिया है कि कर्व होता क्या है, तो उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी समझना होगा। आपका पहला पॉइंट क्या है, इनको बोलते हैं इंपॉर्टेंट टर्म्स एंड फैक्टर्स। भाई फैक्टर होते हैं कैलकुलेशन करने के लिए, ठीक है। पहला फैक्टर क्या है आपका, कनेक्टेड लोड। कनेक्टेड लोड इसकी ब्रीफली वे भी बताएंगे और हल्का सा आपको यहाँ इंट्रोडक्शन दे देते हैं। कनेक्टेड लोड वही है, आपके घर में अगर 10 बल्ब हैं, 4 पंखे हैं, फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर जो भी है, वो टोटल लोड कितने वाट आप खर्च करते हो डेली, वो आपका कनेक्टेड लोड है। ठीक है जी। कनेक्टेड लोड अभी कभी 100% ऑन तो होता नहीं है, लेकिन कनेक्टेड लोड कितना है, 100% लोड आपके घर पर जितना है उसको बोलते हैं कनेक्टेड लोड। वैसे ही आपके गांव में सबका अपना अपना कनेक्टेड लोड है, उसका टोटल, और सब स्टेशन पर जितने गांव जुड़े हुए हैं उन सबका टोटल लोड ही क्या कहलाता है, कनेक्टेड लोड। ठीक है, तो कनेक्टेड लोड आपको यहां से समझ में आ गया। हालांकि जो कनेक्टेड लोड होता है कभी भी 100% नहीं होता है किसी भी सब स्टेशन पे। क्यों नहीं होता है सर? क्योंकि भाई सारी चीज़ आप ऑन तो नहीं रखते हो ना। दिन के समय कनेक्टेड लोड में से बल्ब कट जाते हैं, बल्ब बंद हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ बंद हो जाती हैं। कनेक्टेड लोड 100% कभी ऑन नहीं रहता है। ठीक है, दूसरी है मैक्सिमम डिमांड। तो मैक्सिमम डिमांड वह चीज़ है सब स्टेशन से सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की खपत, कंजप्शन किस समय हो रहा है दिन में, 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे, 5 बजे, 6 बजे, किस घंटे हो रहा है, किस समय हो रहा है, उसी को बोलते हैं maximum demand on the power station या सब स्टेशन। तो मैंने आपको बताया था ये हमेशा मैक्सिमम कब रहती है, 6 पी एम पर रहती है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा। लेकिन ऐसा नहीं केवल 6 पी एम ही, ये घटती बढ़ती रहती है, ये दिन में 24 घंटे घटती बढ़ती रहती है। किसी घंटे घट-, घटेगी तो किसी घंटे बढ़ेगी। 6 पी एम तो सिर्फ पीक को दर्शाता है, यानी मैक्सिमम, यानी peak demand on the day is 6 P M. ठीक, डिमांड फैक्टर, डिमांड फैक्टर क्या है भाई, डिमांड कितनी है आपकी, कनेक्टेड लोड और मैक्सिमम डिमांड के बीच का डिमांड फैक्टर है। ठीक है, average load, diversity factor, plant capacity factor and plant use factor. तो इनके नामों से ही पता चल रहा है कि कैसे कैसे फैक्टर हैं। इन सभी को नोट डाउन करिए। और ये 7-8 जो फैक्टर हैं, यानी 7 फैक्टर हैं, ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं कि इनसे रिलेटेड न्यूमेरिकल एक होगा, यानी एक न्यूमेरिकल दे दिया जाएगा, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ कनेक्टेड लोड और मैक्सिमम डिमांड गिवन होगा और बोला जाएगा ये सारे फैक्टर निकालिए। एक ही क्वेश्चन एसएससी जेई के अंदर 5 से 6 नंबर का आता है, सिर्फ एक न्यूमेरिकल 5 से 6 नंबर का, और उसमें सारे फैक्टर निकालने होते हैं।
आप खेल जाओगे। इस कॉन्सेप्ट को बहुत ही ध्यानपूर्वक देखना, अगर ये आ जाता है तो आपको यहाँ से हंड्रेड परसेंट सॉल्व करना होगा, ठीक है जी। तो इसको बहुत ध्यानपूर्वक देखना, एक एक पॉइंट डीपली वे मैं बताऊंगा, डीपली वे में उसको नोट करते चले जाना, और साथ में इसके तुरंत बाद न्यूमेरिकल भी लगवाऊंगा कि एग्जाम में किस प्रकार का न्यूमेरिकल पूछा जाता है, ठीक है। तो इनको नोट डाउन करें, फिर आगे बढ़ते हैं। अब भाई यहां से देखिए कनेक्टेड लोड को समझते हैं। कनेक्टेड लोड रियलिटी में होता क्या है? The sum of continuous rating of all equipments connected to the supply. Supply से कितने इक्विपमेंट जुड़े हुए हैं उस एरिया में, जिस एरिया में सब स्टेशन लगा हुआ है, कितने इक्विपमेंट जुड़े हुए हैं। पचास हजार बल्ब जुड़े हुए हैं, एक लाख बल्ब जुड़े हुए हैं, एक हज़ार पंखे जुड़े हुए हैं, वो टोटल क्या कहलाता है? Connected load. कैसे सर? मान लीजिए ये एक गांव है, ये एक गांव है, दूसरा गांव यहाँ है, तीसरा गांव यहाँ है, सिटी यहाँ है, इन सभी को सप्लाई कौन देता है? ये सब स्टेशन देता है भाई साहब। ये क्या है? सब स्टेशन किसको बोल, बोल रहे हैं सर आप? हाइडल को। हाइडल को सब स्टेशन बोल रहा हूँ मैं, जहाँ से आपके घर पर बिजली आती है बेसिकली, तो उसको मैं बोल रहा हूँ सब स्टेशन। ये सभी गांव, जितने भी गांव हैं और सिटी हैं, कस्बे हैं, ये सब स्टेशन से जुड़े हुए हैं। इस गांव के अंदर भी बहुत सारे घर होते हैं भाई साहब, बहुत सारे घर होते हैं। प्रति घर पर चार से छह बल्ब होते हैं, पंखे होते हैं दो चार, रेफ्रिजरेटर होता है, हीटर होता है, छोटी मोटी मोटर भी होती हैं। तो प्रति घर का अपना एक कनेक्टेड लोड होता है। कनेक्टेड लोड यानी टोटल रेटिंग जो है, टोटल इक्विपमेंट्स की रेटिंग कनेक्टेड लोड कहलाता है। प्रति घर का अपना अपना हो गया कनेक्टेड लोड, ठीक है जी, प्रति घर का अपना अपना, ठीक। लेकिन इस गांव का भी एक कनेक्टेड लोड होगा। कनेक्टेड लोड इस गांव का टोटल कनेक्टेड लोड, भाई घर का फिर टोटल बड़ा वाला ले लो गांव का, यानी टोटल जोड़ दो ना पूरे गांव का एक जगह, तो वो कनेक्टेड लोड हो गया। कनेक्टेड लोड समझ रहे हैं ना आप मेरी बात? आपके घर में जितने भी इक्विपमेंट हैं टोटल, चाहे वो बंद रखे हुए हों चाहे चालू हों, वही कनेक्टेड लोड है, ठीक है। फिर इन सभी गांव का टोटल निकाल दो, इन सभी गांव का टोटल। इस सब स्टेशन पर टोटल जितने भी गांव जुड़े हुए हैं उस क्षेत्र के, उनके उनके घर के, उन गांव के प्रत्येक घर के अंदर जितने भी इक्विपमेंट्स रखे हुए हैं, सबका टोटल ही कनेक्टेड लोड कहलाता है। फिर से समझो, यानी कि सब स्टेशन पर जितना भी क्षेत्र जुड़ा हुआ है उस क्षेत्र में जितने भी इक्विपमेंट हैं, जितने भी टोटल बल्ब हैं, पंखे हैं, रेफ्रिजरेटर हैं, मोटर हैं, वो सभी लोड का टोटल ही कनेक्टेड लोड कहलाता है। कनेक्टेड लोड भाई कितनी चीज कनेक्ट हैं, भले ही वो ऑन हो चाहे ऑफ हो, वो कनेक्टेड लोड कहलाता है, ठीक है। कनेक्टेड लोड कभी भी सौ परसेंट ऑन नहीं होता है, सौ परसेंट ऑन नहीं होता है। वो तो आप भी समझते हैं कि सर्दियों के समय पंखे बंद हो जाते हैं, दिन के समय लाइट बंद हो जाती है, तो कनेक्टेड लोड कभी भी 100% ऑन नहीं होता है, इसमें से कुछ सामान ऑफ भी रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको कनेक्टेड लोड वाली बात बिल्कुल समझ में आ गई होगी। कनेक्टेड लोड कोई फारसी की आंख नहीं है, बहुत साधारण चीज़ है कनेक्टेड लोड को समझना, ठीक है जी। अब इसकी सहायता से हम समझेंगे क्या मैक्सिमम लोड और मैक्सिमम डिमांड। तो इसको नोट डाउन करें और फिर आगे बढ़ते हैं। इस वाली फिगर को भी आप लिख लेना, यूँ जैसे जैसे मैंने आपको समझाया था। तो भाई यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए मैक्सिमम डिमांड से रिलेटेड। हमारा सबसे पहला पॉइंट क्या था, कनेक्टेड लोड। कनेक्टेड लोड से ही रिलेटेड दूसरा पॉइंट आता है मैक्सिमम डिमांड, यानी एमडी। मैक्सिमम डिमांड का ही दूसरा नाम होता है maximum load on the power station या सब स्टेशन। भाई कभी भी मैक्सिमम डिमांड होती है, मैक्सिमम डिमांड बेसिक देसी भाषा में समझें तो क्या होती है। मैं आपको डेली दो लेक्चर बना के दे रहा हूँ Electrical engineering के। आप मुझसे बोलें कि सर दो नहीं अब चार बनाने स्टार्ट कर दो, तो आपकी डिमांड बढ़ गई, यानी मैक्सिमम डिमांड हो गई। तो ऐसी चीज़ को बोलते हैं मैक्सिमम डिमांड, ठीक है। ज़्यादा खपत यानी इलेक्ट्रिसिटी की ज़्यादा खपत, ये प्रतिदिन बढ़ती है, ऐसा नहीं है कि दिन के हिसाब से बढ़ती है, ये प्रतिदिन बढ़ती घटती रहती है, यानी कि दो बजे कुछ है, कुछ है, तीन बजे कुछ है, कभी घट रही है दिन में, कभी, यानी प्रति मिनट प्रति घंटे घटती बढ़ती रहती है मैक्सिमम डिमांड, ठीक है जी। It is the greatest demand on the power station during a given period, यानी कि दिन में किसी भी समय घट सकती है, किसी भी समय बढ़ सकती है, ये ग्रेटेस्ट डिमांड होती है। ग्रेटेस्ट मतलब इस तरीके की पीक को दर्शाता है, यानी कि शाम के छः बजे के आसपास ज़्यादा होती है, ठीक है जी। इस तरीके की पीक को दर्शाती है। इस समय बिजली की खपत ज़्यादा होना स्टार्ट हो जाती है, इसी को बोलते हैं मैक्सिमम डिमांड, ठीक है जी, ग्रेटेस्ट पीक। दूसरा पॉइंट क्या है, maximum demand is generally less than connected load. Why? भाई मैक्सिमम डिमांड कनेक्टेड लोड से हमेशा कम ही क्यों होगी? Why? Because all the consumer do not switch on their, भाई all the consumer do not switch on their equipments at the time. भाई सभी कंज्यूमर जितने भी लोग हैं हाइडल से जुड़े हुए, वो सारे इक्विपमेंट्स को कभी एक साथ ऑन नहीं करते हैं। भाई दिन के समय किसी के बल्ब जल रहे हैं एक आध दो के, ज़्यादातर लोगों के बंद ही रहते हैं, तो इसलिए कनेक्टेड लोड ज़्यादा होता है हमेशा मैक्सिमम डिमांड से। कभी भी आपसे पूछा जाए कि why maximum demand is less than connected load, because all the consumer do not switch on their all the equipments at the time, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, maximum demand is basically maximum at six P M, ये आपको पहले ही बता चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ से, knowledge of maximum demand is very important. भाई मैक्सिमम डिमांड का नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। To determine the installed capacity of the power station. Installed capacity क्या होती है सर?
इंस्टॉल्ड कैपेसिटी होती है कि जब कोई भी पावर स्टेशन, मान लीजिए टिहरी डैम की ही बात कर लें, वो बनाया जा रहा था, उसका कंस्ट्रक्शन किया जा रहा था, तो उससे पहले उसकी डिमांड का पता होना चाहिए कि इस, इस एरिया में कितनी बिजली की खपत होती है, कितनी मैक्सिमम डिमांड है, तो उसी हिसाब से उसको लगाया जाता है, ठीक है, किसी भी पावर स्टेशन को। तो उसी चीज़ को बोल रहे हैं, इसकी नॉलेज निकालना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, किसी भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सब स्टेशन या power station must be capable to maximum demand. कोई भी पावर स्टेशन मैक्सिमम डिमांड को देना, कोई भी पावर स्टेशन मैक्सिमम डिमांड को पूरा करने के लिए बाध्य है भाई, उसे करनी ही होगी, नहीं करेगा तो वो चलेगा कैसे, लोड इतना हो जाएगा वो खराब हो जाएगा ना। इस हिसाब से इंस्टॉल्ड करिए कि वो जितनी लोगों की डिमांड है उसको पूरा कर सके, मीट कर सके उसको, ठीक है। तो यहाँ से छः से सात पॉइंट आपको बिल्कुल समझ में आ गए होंगे मैक्सिमम डिमांड से रिलेटेड, मैक्सिमम डिमांड से रिलेटेड। तो दो पॉइंट आपके दिमाग में हमेशा रहने चाहिए भाई, लोड कर्व से रिलेटेड, एक कनेक्टेड लोड, दूसरा मैक्सिमम डिमांड, ये दोनों आपको दिमाग में रहने चाहिए। इन्हीं की सहायता से आगे आने वाले फॉर्मूले बनेंगे। भाई अब तक तो कोई फॉर्मूला आपको नहीं मिला, लेकिन आगे आने वाले जो पांच फैक्टर हैं भाई, दो फैक्टर तो खत्म हो गए सात में से, पांच फैक्टर्स के अंदर छोटे-छोटे फॉर्मूलेस होंगे, उन फॉर्मूलाज की मदद से ही आपको कैलकुलेशन करना होगा। ये दो चीज यानी कनेक्टेड लोड और मैक्सिमम डिमांड तो आप बेसिकली फिगर से पता कर सकते हो, जो लोड कर्व दी हुई होती है उसमें शो करता है कि किस समय वेरिएशन ज़्यादा है। अब इन दोनों चीज़ों की सहायता से न्यूमेरिकल निकालने होते हैं, ठीक है। इन दोनों को नोट करें और फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक। अब यहाँ से नेक्स्ट पॉइंट देखिए, डिमांड फैक्टर। हमने अब तक कनेक्टेड लोड, पहला पॉइंट समझा कनेक्टेड लोड और दूसरा समझा मैक्सिमम डिमांड। भाई ये दो पॉइंट मैं फिर से एक बार कहता हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आप किसी भी फैक्टर को दिमाग में रखो या ना रखो, इन दो को जरूर रखना, कनेक्टेड लोड और मैक्सिमम डिमांड का, क्योंकि ये दो फैक्टर ऐसे फैक्टर हैं, अगर इनकी नॉलेज आपको है तो बाकी बचे हुए पांच फैक्टर इनकी सहायता से हो सकते हैं, ठीक है, तभी समझ में आएंगे। अगर ये दो समझ में नहीं आए तो आगे के भी समझ में नहीं आएंगे, ठीक है। तो इसीलिए कहता हूँ इन दोनों पॉइंट्स पर फोकस सबसे ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। मैक्सिमम डिमांड का ही दूसरा नाम है मैक्सिमम लोड, ठीक। तो यहाँ से हमें निकालना है demand factor. Demand factor, demand factor कैसे निकलता है? It is the ratio of maximum demand to the connected load. अगर मैक्सिमम डिमांड को कनेक्टेड लोड से डिवाइड कर दिया जाए, इस तरीके का फॉर्मूला बनता है, demand factor equals to maximum load upon maximum demand upon connected load. ये फॉर्मूला आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है।
इस फॉर्मूले की सहायता से ही भाई कोई दो चीज होंगे वन, कनेक्टेड लोड निकाल सकते हो, मैक्सिमम डिमांड निकाल सकते हो, डिमांड फैक्टर निकाल सकते हो। फिलहाल आपको ये समझना है, ठीक है, ये फॉर्मूला आपके दिमाग पर रहना चाहिए। Demand factor equal to maximum demand upon connected load, ठीक है, फॉर्मूला याद कर लिए सर। आगे चलिए, जो डिमांड फैक्टर होता है वो जनरली हमेशा, ये कंफर्म है, लेस देन वन ही होगा। अब यहाँ से आप कंफ्यूज हो जाएँगे, सर आप पहले बोल रहे हैं कि जो मैक्सिमम डिमांड होता है वो कनेक्टेड लोड से कम होता है, बिल्कुल सही बात। अब बोल रहे हैं आप कि जो डिमांड फैक्टर होता है, ये जो डिमांड फैक्टर होता है ये हमेशा एक से कम होता है, यानी वन से कम होता है। ये मैटर क्या है सर? अरे कुछ भी नहीं है, कनेक्टेड लोड और मैक्सिमम डिमांड के बीच का एवरेज निकाला जा रहा है। तो आपको पता है कि कनेक्टेड लोड से मैक्सिमम डिमांड हमेशा कम ही होती है, इसलिए डिमांड फैक्टर भी हमेशा वन से कम ही आएगा, वन से कम ही आएगा। याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है which factor is always less than one, demand factor is always less than one. Why? Because connected load is always greater than maximum demand और maximum demand is always lesser than connected load, so demand factor is also less than one. ठीक है, इसका रीजन ये है। ठीक है, अब बोलेंगे सर ये तो हमारी समझ में आ गया, यहाँ से तो लगा देंगे, अगर न्यूमेरिकल आ जाता है इससे रिलेटेड तो वो कैसे करेंगे? न्यूमेरिकल भी तैयार है आपके लिए, कैसे है? एग्जाम्पल के लिए न्यूमेरिकल ये है, maximum demand on the power station is 80 megawatt, 80 megawatt. अब ये जरूरी नहीं है कि 80 एम डब्ल्यू ही करके दे, इसको eight into ten to the power six करके दे सकता है भाई। समझना है आपको कैसे लिखा जाता है 80 मेगावाट, वो आपकी बेसिक नॉलेज पर निर्भर करता है। ठीक, maximum demand on the power station is 80 megawatt and connected load on the power station is 100 megawatt. ये क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी भी पावर स्टेशन पर 100 मेगावाट का तो कनेक्टेड लोड है, जिसमें से कुछ लोड ऑफ है और मैक्सिमम डिमांड है 80 मेगावाट। तो डिमांड फैक्टर निकालने के लिए बोल रहा है फाइंड द डिमांड फैक्टर। कैसे निकालोगे? निकाल दो भैया। डिमांड फैक्टर का फॉर्मूला लगाओ, D F equal to maximum demand कितना है 80, कनेक्टेड लोड कितना है 100। जब 100 से एक जीरो से एक जीरो गया, 10 से 8 को डिवाइड किया तो कितना आएगा यहाँ से 0.8, 0.8। तो भैया जिस पावर स्टेशन का मैक्सिमम डिमांड थी 80 मेगावाट और कनेक्टेड लोड था 100 मेगावाट, उसका डिमांड फैक्टर आएगा 0.8। अरे सर आप तो बिल्कुल सही बोल रहे थे, demand factor is always less than 1।
कैलकुलेशन करके भी दिखा दिया आप तो। डिमांड फैक्टर हमेशा 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, 9 तक ही आएगा, कभी 1 नहीं होगा, 0 पॉइंट में ही रहेगा, इस तरीके से आएगा। अगर आपको 1.2 आता है तो वो गलत है, आपको नॉलेज नहीं निकालने की। इस तरीके से आते हैं डिमांड फैक्टर। तो यहाँ से आपका तीसरा पॉइंट भी क्लियर हुआ। कितने पॉइंट क्लियर हो गए? Connected load, maximum demand and demand factor. Next point आपका चलेगा क्या? नेक्स्ट पॉइंट आपका चलेगा एवरेज लोड। ठीक है जी, एवरेज लोड। लेकिन इसका एक पॉइंट और बता देता हूं, इस डिमांड फैक्टर का यूज कहां होता है? इंस्टॉल्ड कैपेसिटी के लिए। Installed capacity of the plant, of plant. भाई डिमांड फैक्टर का यूज इंस्टॉल्ड कैपेसिटी में होता है नहीं। Capacity of plant equipment, determine capacity of plant equipments. अब आप बोलेंगे कि सर आपने ये तो बता दिया सारा कुछ, लेकिन ये नहीं बताया आप कि डिमांड फैक्टर से और भी कुछ होता है क्या? हाँ बिल्कुल होता है। इसका यूज हम करते हैं determined the capacity of plant equipments के लिए। भाई इक्विपमेंट जो लगे हुए हैं, जनरेटर हो चाहे जो भी लगे हुए हों उस प्लांट के अंदर, उनकी कैपेसिटी, उनकी क्षमता पता करने के लिए डिमांड फैक्टर निकाला जाता है कि ये इतना पैदा कर भी पाएंगे, इनकी क्षमता है भी या नहीं, तो उस चीज़ से पता होता है। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा क्या? एवरेज लोड। ठीक है, एवरेज लोड उसके तुरंत बाद होगा लोड फैक्टर। ठीक है, तो यहाँ से इसको नोट डाउन करें और फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक, यहाँ से आपका नेक्स्ट पॉइंट है क्या? एवरेज लोड या एवरेज डिमांड, उसी का दूसरा नाम क्या है? Average demand. तो इससे पहले आपको तीन फैक्टर्स तो पता ही हैं, connected load, maximum demand and demand factor. ठीक है जी, ये तीनों पॉइंट आपको पता ही है। तो अब बात कर लेते हैं हम किसकी? एवरेज लोड की। तो इसकी डेफिनेशन पे आते हैं तो क्या है? एवरेज लोड अकर।